सो हे दोस्तों, आज आप लोगों को सिखाऊंगा एक Outdoor Photo Editing. बेसिकली ये वाला एडिटिंग के अंदर जरा जो मटेरियल्स वगैरह जरूरत होगा वो आपको तो प्रोवाइड करूंगा ही, बट कुछ सिंपल स्टेप्स के अंदर आप आउटडोर फोटो कैसे एडिट कर सकते हो वो भी photoshop के अंदर वो दिखाऊंगा। एंड photoshop का आप लो एंड कंप्यूटर में यूज़ करो सी सी 2015, अगर हाई एंड यूज़ कर रहे हो कंप्यूटर तो उसमें यूज़ करो सी सी का लेटेस्ट वर्जन। तो चलिए सबसे पहले मैं photoshop के अंदर ले जाके आपको दिखाता हूँ। एंड photoshop अगर चाहिए तो मेरे से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करो। सो देख सकते हो मैं मेरा photoshop के अंदर आ चुका हूँ यहाँ से। एंड यहाँ से सिंपल सा फोटो देख लो, कुछ ऐसे है। आप भी सिंपल पोज में फोटोशूट कर सकते हो। background को कंट्रोल जे दबाते हुए एक डुप्लीकेट लेयर बना लेता हूँ ताकि ये डुप्लीकेट लेयर के ऊपर काम करूंगा, background के ऊपर नहीं। तो उसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ से अप्लाई करने वाला हूँ स्काई रिप्लेसमेंट। तो एडिट पे जाऊंगा, यहाँ से आप करूंगा स्काई रिप्लेसमेंट। एंड आप अगर स्काई रिप्लेसमेंट आप परफेक्ट तरीके से नहीं पता है कैसे करना है तो उसके लिए मेरे और भी वीडियोस मिल जाएगा, वो आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ से क्या करूंगा, यहाँ से सिंपली स्काई का एरो के ऊपर क्लिक करूंगा, सेटिंग्स के अंदर क्लिक करूंगा एंड यहाँ से गेट मोर स्काईज के ऊपर क्लिक करके यहाँ से इंपोर्ट इमेजेस के ऊपर क्लिक करूंगा एंड यहाँ से मेरा स्काई जो है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लूंगा। एंड आप यहाँ से देखो मेरा स्काई यहाँ से रेडी हो चुका है। मैं सिंपली इसके ऊपर एक बार क्लिक करूंगा एंड यहाँ से जो सेटिंग्स करना है, ब्राइटनेस अपने हिसाब से ऐड करना है, साथ में टेम्परेचर को अपने हिसाब से ऐड करना है जैसे आप चाहते हो। एंड साथ में ये जो लाइट एज वगैरह लाइटिंग एडजस्टमेंट सारे तीनों जीरो करता हूँ एंड सिंपल सा प्रोसेस मैं करता हूँ ओके। तो ये मेरा क्रिएट हो चुका है स्काई रिप्लेसमेंट वाला लेयर, बट इसको बंद करके रखूंगा क्योंकि बाद में इसका काम आएगा। तो मैं डुप्लीकेट लेयर के ऊपर क्या करूंगा, फिल्टर पे जाके कैमरा फिल्टर ओपन करूंगा। पूरा काम है कैमरा फिल्टर के अंदर कुछ प्रीसेट चाहो तो ये प्रीसेट आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। मैं सबसे पहले क्या करूंगा, यहाँ से ब्लू प्राइमरी का सैचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज करूंगा, ग्रीन प्राइमरी का सैचुरेशन को इंक्रीज करूंगा एंड यहाँ से जो रेड प्राइमरी मिलेगा इसका काम कुछ नहीं करूंगा, ये डायरेक्ट जीरो ही रहेगा। मैं अभी डायरेक्टली जाऊंगा कलर मिक्सर के अंदर, ऑरेंज कलर को चूज करूंगा जिसका सैचुरेशन थोड़ा सा डाउन होगा एंड इसका लूमिनेंस थोड़ा सा अप होगा, जैसे मेरे इस केस में मैंने किया। रेड कलर की बात करूं तो रेड थोड़ा सा आप चाहो तो इंक्रीज कर सकते हो अपने हिसाब से। एंड यहाँ से और भी कलर्स आपको मिल जाएगा, जैसे येलो इस कलर, आप चाहो तो येलो अगर रखना चाहते हो तो येलो इस कलर रखो, अदरवाइज अपने हिसाब से सेट कर लो। मैं यहाँ से क्या करने वाला हूँ, थोड़ा सा येलो इस साइड ऑरेंज टाइप का साइड पे कर दिया इसका हुई को। ग्रीन कलर के अंदर जाके मैं ग्रीन का सैचुरेशन इंक्रीज करूंगा, इसका हुई मिलेगा, आप अपने हिसाब से हुई को सेट कर लो। मेरे इस केस में मैं थोड़ा सा येलो इस बनाना चाहता हूँ तो इसलिए हुई को पूरा माइनस हंड्रेड कर दिया। अब यहाँ से जो सियान कलर्स वगैरह मिलेगा, इस सियान के हिसाब से आप अपने हिसाब से सेट करो कैसा आपका सियान कलर चाहिए होगा। बाकी मेरे हिसाब से ये जो कलर्स है वो मैंने खुद के हिसाब से मैंने यहाँ से सेट किया है। एंड उसके बाद कर्व वाला लेयर मैंने लिया है, कर्व को थोड़ा सा इंक्रीज करूंगा ताकि लाइटनेस और भी बढ़िया तरीके से यहाँ से इंक्रीज हो जाए। बेसिक के अंदर जाऊंगा जहां से मैं शैडो को थोड़ा सा इंक्रीज करूंगा, शैडो इंक्रीज किया इस वजह से हाईलाइट्स थोड़ा सा डाउन होगा। व्हाइट भी चाहो तो थोड़ा सा डाउन कर सकते हो। ब्लैक मैं थोड़ा सा डाउन करूंगा ताकि ब्लैक पोर्शन और भी बहुत ही हद तक ब्लैक लगे।
सैचुरेशन यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को डालूंगा 10 एंड यहाँ से क्लियरिटी के जगह पे मैं थोड़ा सा बाद में काम करूंगा, बट उससे पहले थोड़ा सा टेक्सचर को यहाँ से डाल देता हूँ। टेक्सचर डालने के बाद मेरे को फोटो कुछ ऐसे दिख रही है एंड मैं सिंपल सा प्रोसेस में डिटेल के अंदर जाऊंगा, जहां से मेरे को शार्पनिंग 25 डालना है एंड यहाँ से नॉइज रिडक्शन को भी 30 डालना है एंड साथ में कलर नॉइज रिडक्शन को भी 30 डालना है। तो ये दोनों अमाउंट डालने के बाद मैं जाऊंगा कलर ग्रेडिंग के अंदर। बाद में मैं इसका कलर ग्रेडिंग करूंगा, तो इस वजह से मैं किया ओके एंड मेरा फोटो कुछ ऐसे बना है, मैं स्किन का रिटचिंग करूंगा। तो रिटचिंग करने के लिए स्मज ब्रश चाहिए होगा, वो वाला ब्रश भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। और यही वाला लेयर का कंट्रोल जे दबाते हुए डुप्लीकेट बनाता हूँ एंड स्मज टूल की मदद से देखो स्ट्रेंथ 16% रहेगा एंड उसके बाद आप ब्रश का साइज थोड़ा सा छोटा बना लो एंड छोटा बनाने के बाद देखो ब्रश कुछ ऐसे करना है। चलिए सबसे पहले पूरा ब्रश कर लेता हूँ। सो सिंपली स्किन रिटचिंग का काम मेरा इधर से कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं सिंपली यहाँ से एक सॉलिड कलर वाला लेयर क्रिएट करूंगा जो कि व्हाइट कलर का होगा एंड इसका ब्लेंडिंग मोड मेरे रखना होगा सॉफ्ट लाइट, ठीक है। एंड उसके बाद आप डबल क्लिक करना तो लेयर स्टाइल ओपन होगा, ये जो लेयर का, and simply alt press and hold करते हुए राइट साइड तक कुछ इतना 140 तक ड्रैग करके ओके कर दो। ये स्किन के ऊपर बढ़िया हद तक यहाँ से क्रिएट हो जाएगा। आपको मास्क को कंट्रोल आई दबा तो इन्वर्ट करना है एंड इधर से आपको चूज करना है ब्रश टूल, ठीक है। एंड ब्रश टूल की मदद से आप इसको अप्लाई कर दो स्किन के ऊपर, बट उससे पहले फोरग्राउंड कलर आपको रखना है यहाँ से व्हाइट एंड मैं यहाँ से पूरा ब्रश कर लेता हूँ। स्किन व्हाइट होने के बाद ये थोड़ा सा ज्यादा व्हाइट लगेगा, आप इसका ओपेसिटी थोड़ा सा डाउन कर दो आप हिसाब से जैसे आप रखना चाहते हो। उसके बाद एक लेयर लो हुई सैचुरेशन वाला लेयर, जो कि स्किन का कलर मैच करने पे हेल्प करेगा, जो कि रेड कलर मैं यहाँ से चूज करूंगा, थोड़ा सा यहाँ से 10 के आसपास सैचुरेशन इंक्रीज करके इसको कर दूंगा क्रॉस। बाकी मेरा फोटो इतना तक तो एडिटिंग हो चुका है, अभी बाकी है पूरा बैकग्राउंड के ऊपर काम करना। तो सबसे पहले स्काई को एनेबल करता हूँ एंड इन सारे लेयर को चलिए ग्रुप बनाता हूँ। सिलेक्ट किया, कंट्रोल जी दबाते हुए ग्रुप किया, कंट्रोल जे तो डुप्लीकेट ग्रुप के लिए, कंट्रोल ई ये वाला मार्च करने के लिए। एंड मार्च होने के बाद एक लाइट फ्लैग ओपन करूंगा एंड ये वाला लाइट फ्लैग भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा अपना फोटो के ऊपर एंड इसका ब्लेंडिंग मोड करूंगा स्क्रीन एंड इसको प्लेसमेंट करूंगा एंड इसको कुछ ऐसे जगह पे प्लेसमेंट करने के बाद सो बेसिकली अभी जो एडिटेड फोटो है इसके ऊपर जाके सिलेक्ट पे सब्जेक्ट को सिलेक्ट करूंगा तो ये मेन फोटो को सिलेक्ट करेगा एंड सिलेक्शंस बनने के बाद इसको कंट्रोल जे दबाते हुए डुप्लीकेट ग्रुप बनाऊंगा तो ये ब्लैंक सा एक सिलेक्शंस यहाँ से क्रिएट हो जाएगा। जैसे मेरे इस केस में अगर बंद करूं तो यहाँ से देखो मेरा ये सिलेक्शंस बन चुका है। अब ये वाला इमेज के अंदर क्या करूंगा, सबसे पहले ये वाला को कंट्रोल जे दबाते हुए डुप्लीकेट लेयर बनाता हूँ एंड बीच वाला को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्रेस एंड होल्ड करते हुए इसका थंबनेल के ऊपर क्लिक करूंगा तो सिलेक्शंस दोबारा से वापस आएगा। सिलेक्ट पे जाके मॉडिफाई एंड एक्सपांड करूंगा सिलेक्शंस को 10 पिक्सल्स एंड उसके बाद एडिट पे जाके यहाँ से कंटेंट अवेयर फिल अप्लाई करूंगा तो कुछ ही सेकंड के अंदर ये सब्जेक्ट रिमूव हो जाएगा, आप कर देना ओके। अब इस सिलेक्ट का स्थान को डिसिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल डी दबा के डिसिलेक्ट कर लिया।
अभी ये जो background दोनों लेयर है सिलेक्ट करके मार्च एंड फिल्टर पे जाके blur gallery and tilt shift आपको अप्लाई करना है। टिल्ट शिफ्ट की मदद से बढ़िया ब्लर आपको दिखने को मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से ब्लर्स वगैरह सेट कर लो। मेरे इस केस में मैं ज़्यादा ब्लर अप्लाई नहीं करूंगा, नियर अबाउट कुछ इतना ब्लर रखने वाला हूं। एंड सिंपली करता हूं ओके, तो ये ब्लर मेरे को बहुत ही बढ़िया हद तक ब्लरनेस दे देगा। एंड आप फोटो देखो कुछ ऐसे बना है। अभी सारे लेयर को अगेन कंट्रोल जी दबाता हूँ, control J and control E, तो यहाँ से मार्ज होगा। क्रॉप टूल की मदद से दो बार एंटर मारो तो यहाँ से क्रॉप हो जाएगा। एंड आप जाओ फिल्टर पे अंदर, यहाँ से कैमरा रॉ फिल्टर ओपन करना है। ये थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ। सो सारा कलर ग्रेडिंग प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद जैसे मेरे इस केस में देखो कुछ अमाउंट्स जो डाला, मैं थोड़ा सा एक्सपोजर को नॉर्मल रखा, कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा इंक्रीज किया, हाईलाइट्स डाउन करके शैडोज को इंक्रीज किया, व्हाइट यहाँ पे मेरे को चाहिए नहीं है, थोड़ा सा डाउन किया, ब्लैक को थोड़ा सा इंक्रीज किया। एंड यहाँ से आप देखो टेक्सचर पूरा फुल किया क्योंकि मेरे को टेक्सचर चाहिए था, क्लियरिटी थोड़ा चाहिए था, तो ट्वेंटी के आसपास इंक्रीज किया। वाइब्रेंस भी डाला यहाँ से, कर्व को तो सिंपल सा प्रोसेस में ऐसे लाइन ड्रॉ किया मैंने। एंड डिटेल के अंदर सेम तो प्रोसेस आपको दिखाई दिया कैसे प्रोसेस ऐसे करना है आपको। एंड कलर को जैसे जैसे चालना था मैं वहाँ से डाल दिया। एंड यहाँ से जो मैं सिंपल सा प्रोसेस में ये जो एक चीज़ मैंने डाला जो कि है कलर ग्रेडिंग के अंदर थोड़ा सा ब्लूइश टाइप का कलर ग्रेड यहाँ से डाल दिया। एंड लास्ट में आप चाहो तो इफेक्ट के अंदर आके विग्नेट मोड थोड़ा सा डाल सकते हो। एंड इसमें क्या होगा, feather, roundness and mid point, इन सारे को हंड्रेड कर दो। एंड कैलिब्रेशन के अंदर तो जीरो जीरो ही सारे रहेगा। एंड सिंपली करो ओके, तो ये फोटो आपका क्रिएट हो जाएगा। एक इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने का बहुत ही बढ़िया फोटो आपके लिए क्रिएट हो जाएगा। सो, आशा करता हूँ ये वाला एडिटिंग आप लोगों को पसंद आया होगा। ये वाला एडिटिंग पसंद आती है तो जरूर वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चल मिलते हैं नए कुछ इस तरह एडिटिंग के साथ, नए कुछ इस तरह से ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।